नमस्ते फ्रेंड, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आईबीपीएस प्रोबेशनरी ऑफिसर्स का रिक्रूटमेंट 23-24 कंप्लीट हुआ और डिफरेंट बैंकों को 7402 प्रोबेशनरी ऑफिसर का एलोकेशन हुआ और सबसे ज़्यादा सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया में 2100 और यूनियन बैंक ऑफ इंडिया में 2094 प्रोबेशनरी ऑफिसर रिक्रूट किए गए। वहीं पे बैंक ऑफ बड़ौदा और पंजाब एंड सिंध बैंक में कोई भी रिक्रूटमेंट नहीं हुआ और इस वजह से मैक्सिमम पार्टिसिपेंट्स जो इम्तहान पास करके उनको allocation Central Bank of India और यूनियन बैंक ऑफ इंडिया में मिलने के चांसेस ज़्यादा है। जब आप बैंक में भर्ती होते हैं तो एक्यूरेसिटी रहती है कि आपको क्या पर्क्स मिलने हैं, क्या सैलरी मंथली मिलने वाली है। और हमारे कुछ व्यूअर्स ने, जो हमारे कुछ फ्रेंड्स ने इस बारे में कहा है कि अगर प्रोफेशनल अफसर बैंक में भर्ती होते हैं तो उन्हें क्या इमॉलमेंट्स मिलने के उम्मीद है। फ्रेंड्स, इसी बारे में लेके आपको मैंने ये वीडियो तैयार किया है। जैसा कि बैंकिंग इंडस्ट्री में ऑफिसर्स कैडर में हायरार्की है, वो from scale one to scale seven होता है और प्रोबेशनरी अफसर जो होता है वो एंट्री लेवल ऑफिसर्स होता है, यानी कि उसको स्केल वन ऑफिसर में कैटेगराइज किया जाता है और उनको जो भी इंटाइटलमेंट स्केल वन ऑफिसर को मिलता है वो प्रोबेशनरी ऑफिसर को दिया जाता है। कुछ जगहों पे क्लेरिफिकेशन है, वो मैं आपको सैलरी के साथ बताऊंगा। सबसे पहले जो बेसिक पे कंपोनेंट्स होता है, पे का, सैलरी का, वो बेसिक पे कंपोनेंट्स होता है और वो स्केल वन ऑफिसर के लिए thirty six thousand to sixty three thousand eight hundred forty के रेंज में बनाया गया है। यहाँ पे एक बात और बता दूं कि बैंक्स में जो वेज स्ट्रक्चर डिसाइड किए जाते हैं वो बाईपार्टाइट सेटलमेंट के आधार पे किए जाते हैं और इस समय जो इम्प्लीमेंट है वो अलेवन बाईपार्टाइट सेटलमेंट लागू है। Twelfth bipartite twelfth bipartite settlement by November 2022 से ड्यू है, लेकिन वो जब एग्रीमेंट फाइनल होगा तब उसके हिसाब से आपको सैलरी पेएबल होगा और वो बैक डेट से आपको इंक्रीमेंट एरियर मिलता है वो नवंबर 22 से ही मिलेगा। फ्रेंड्स, यहाँ पे ये बता दूं कि जो पे स्केल है वो अलेवन बाईपार्टाइट के हिसाब से मैं ये कैलकुलेशन कर रहा हूँ, तो थर्टी सिक्स थाउजेंड आपका बेसिक पे, क्योंकि इनिशियल पे बेसिक पे होता है, वो आपको मिलेगा। अब यहाँ पे डीए यानी dearness allowance, dearness allowance bank में हर तीन महीने क्वार्टरली रिवाइज होता है in terms of consumer price index.
और जो प्रिवेलिंग रेट ऑफ इंटरेस्ट चल रहा है, प्रिवेलिंग डीए रेट चल रहा है, वो फरवरी, मार्च, अप्रैल, ये तीन महीने का क्वार्टरली प्रिवेल कर रहा है, जो अप्रैल तक रहेगा। हमारे जिन साथियों का प्लेसमेंट इन महीने अप्रैल तक का होगा उनको यही डीए रेट मिलेगा और उसके बाद वो जो मई से होगा वो डीए रेट चेंज होगा। और प्रेजेंट डीए रेट है वो 41.16%। उस हिसाब से आपको देखें तो 36,000 पे 41.46, 41.16% के हिसाब से डीए आपको <clears throat> fourteen thousand eight hundred seventeen rupees sixty पैसा आपको अलाउड होगा। अब बात करते हैं एचआरए का, house rent allowance. House rent allowance officer के केस में seven percent, eight percent, nine percent, major A cities में nine percent, other places in area one में एट परसेंट और अदर प्लेसेज में सेवन परसेंट है। यहाँ पे मैं आपको नाइन परसेंट के हिसाब से कैलकुलेशन कर रहा हूं, ये मान के कि आपका पोस्टिंग मेजर ए में है। यहाँ पे एक बातें बताना और जरूरी है कि बैंकों में ऑफिसर्स कैडर को रेजिडेंशियल एकोमोडेशन बैंक से प्रोवाइड किया जाता है। अगर आपको रेजिडेंशियल एकोमोडेशन बैंक से प्रोवाइड किया है तो उसके सर्टेन लिमिट्स होते हैं, स्केल वन से लेकर स्केल सेवन के कैटेगरी तक का अलग-अलग एक लिमिटेशन बनाया गया है। उस समय आपको हाउस रेंट नहीं मिलता है, बल्कि उसके लिए में जो हाउस रेंट आपको बैंक देती है, आपके मकान के बदले में जो आपका रेंट चुकाती है, उसके बदले में आपसे रिकवरी की जाती है, वो point five zero percent of the initial stage of the initial stage of the basic pay होता है। यानी कि अगर बैंक द्वारा आपको एकोमोडेशन प्रोवाइड किया गया तो आपकी सैलरी से point five zero percent that of thirty six thousand that is one eighty rupees will be deducted from over the salary. और यहाँ पे भी बता दूं कि फर्नीचर के लिए भी पॉइंट वन जीरो परसेंट का रिडक्शन होता है जो थर्टी सिक्स रुपये आएगा, क्योंकि बैंकों में फर्नीचर की भी सुविधाएं ऑफिसर्स को दी जाती हैं, उसकी लिमिट अलग-अलग है स्केल वन से लेके स्केल सेवन तक। अब अगर जो हम बेसिक पे स्ट्रक्चर की बात करते हैं तो उस हिसाब से बेसिक पे thirty six thousand, DA fourteen thousand eight hundred seventeen rupees sixty पैसा, HRA at the rate of nine percent three thousand two hundred forty. उसके बाद एक कंपोनेंट आपका पे में होता है स्पेशल अलाउंस, और ये स्पेशल अलाउंस आपकी सैलरी के पर्पज से कैलकुलेट होता है, लेकिन इस पे डीए भी पेएबल है, लेकिन ये रिटायरमेंट बेनिफिट के लिए कैलकुलेट नहीं किया जाते हैं। और यहाँ पे स्केल वन ऑफिसर के लिए जो <clears throat> स्केल वन से थ्री के के लिए जो स्पेशल अलाउंस का रेट है वो 60.40 परसेंट है। यानी कि आपका जो डीए होगा, जो आपका स्पेशल अलाउंस होगा वो 5904 रुपीज होंगे और इस पे डीए पेबल है। और ये डीए आप जब कैलकुलेट करेंगे at the rate of 41.16 percent, ये होगा 2430 एंड पैसा 8। ऑफिसर के केस में सीसीए सिटी कंपेंसेटरी अलाउंस दिया जाता है और वो भी एरिया के हिसाब से होता है। अगर एरिया वन में है तो 1400 और अदर एरिया में है तो आपको 1150 मिलता है। यहाँ पे मैंने फोर, 1400 कंसीडर किया है। लेकिन अगर जहाँ पे सीसीए सेंटर्स नहीं है, नहीं अलाउ किए जाते हैं, उनके बदले में आपको लोकेशन अलाउंस 700 रुपीज फिक्स मिलता है। तो चूंकि मैंने यहाँ पे आपका कंसीडर किया है सीसीए 1400, उसके अलावा एक और कंपोनेंट होता है आपके पीए स्केल में <clears throat> लर्निंग अलाउंस। ये लर्निंग अलाउंस 600 का है और इस पे आपको डीए पेएबल है, that is 246.96। अब अगर ओवरऑल आप सब कैलकुलेट करें, बेसिक पे 36,000, डीए 14,817.60 पैसा, H R A 3,240, special allowance 5,904, DA उस पर 2,438 पैसा, C C A 1,400, learning allowance 600 और उस पर डीए 246.96। तो उसके हिसाब से टोटल आपका सैलरी बनती है 64,638 पैसा 64। ये सारे कैलकुलेशन अलेवन बाईपार्टाइट सेटलमेंट के हिसाब से हैं। अब इसमें डिडक्शंस क्या होंगे? <clears throat> डिडक्शंस में देखिए कहीं कहीं पे आपको प्रोफेशनल टैक्स लगता है किसी स्टेट में, लेकिन मोस्ट ऑफ द स्टेट में नहीं भी लगता है, वो आपको डिडक्शन में आता है, वहाँ मैं कैलकुलेट नहीं कर रहा हूँ। मेन आपका यूनियन का सब्सक्रिप्शन होता है, वो अगर आप मेंबर हैं तो देना पड़ता है, वो अलग-अलग वेरी करता है। हाँ, यहाँ पे जो मेन, मेन डिडक्शंस हैं वो contribution towards the NPS, new pension system, वो 10% प्लस डीए आपको देना पड़ता है और 14% आपका एम्प्लॉयर देता है। उसके हिसाब से कैलकुलेट करें तो five thousand eighty one rupees seventy six पैसा, यानी gross sixty, gross salary sixty four thousand six hundred thirty eight पैसा सिक्सटी फोर माइनस five thousand eighty one पैसा सेवेंटी सिक्स, यानी कि नेट गेन आपका हुआ fifty nine thousand five hundred fifty six rupee eighty eight पैसा। ये आपको नेट पेएबल अमाउंट है।
यहाँ पे दो बातें कहना जरूरी है कि चूंकि ट्वेल्थ बाइपार्टाइट ड्यू हो गया है और उसके बारे में एग्रीमेंट जब भी हो, एक साल बाद, दो साल बाद, तो आपको बैक डेट से एरियर मिलेगा। और मान के चलिए कि 15% से 20% के बीच में इन्हांस या हाइक होगा। अकॉर्डिंगली अगर हम 15% भी मानते हैं, अगर ये हाइक हम 15% मान लें तो इससे हमारी सैलरी बढ़ के नियर अबाउट 75,000 हो जाने की चांस हो जाएगी। और ये हम उम्मीद करते हैं कि जब भी ट्वेल्थ बाइपार्टाइट इम्प्लीमेंट होगा और उस समय तक आपका डीए परसेंटेज भी 41.16 से बढ़ के लगभग 55% तक पहुंच जाएगा और आपका बेसिक पे अकॉर्डिंगली चेंज होगा। तो सारे कुछ मिला के ये मान के चलिए कि आपका सैलरी ट्वेल्थ बाइपार्टाइट के हिसाब से 75,000 प्लस होने के पूर्ण चांसेज हैं। This is an expectation, expected figure. Thank you friends. आपको किसी प्रकार का क्वेरी की आवश्यकता हो, क्लेरिफिकेशन हो, तो आप हमसे पूछ सकते हैं। Thank you, नमस्कार।